हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं class 11th math dr harswaroop sharma की। इसमें हम लोग पढ़ेंगे ganiteey aagman ka siddhant, जो कि है अभ्यास 4a। इसमें के चार क्वेश्चन हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए थे और ये है पांचवा क्वेश्चन। पांचवें क्वेश्चन में है टू, पांचवा क्वेश्चन है टू प्लस टू प्लस टू की पावर, यहाँ पर स्क्वायर है, ठीक है। उसके बाद डॉट डॉट करके यहाँ पर है टू की power n is equal to two, two की पावर एन माइनस वन। तो ठीक है, इसको हमको ganiteey aagman siddhant द्वारा हल करना है। तो सबसे पहले ऐसे सवालों में हमने बताया था कि सबसे पहले n बराबर एक के लिए चेक करते हैं, n बराबर एक के लिए। अभी आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, जैसे जैसे पूरा सवाल होता जाएगा आप बिल्कुल समझ जाएंगे, ठीक है। तो n बराबर एक के लिए यहाँ पर देखिए n का मान एक रखिए और इधर n का मान एक रखिए। अगर दोनों बराबर आ रहे हैं तो हम कहेंगे कि हाँ n बराबर एक के लिए सत्य है, ठीक है। अभी हम n बराबर एक के लिए जांच कर रहे हैं। तो दो की घात n की जगह पर एक रखा, बराबर करके दो, दो n की जगह पर एक रखा, यहाँ पे वन, ठीक है। तो टू की पावर वन कितना हो गया टू, और यहाँ से टू की पावर वन हुआ टू, टू में से वन गया बचा वन, वन को जब टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा टू, यानी कि बराबर आ गया। तो हम क्या कहेंगे कि n बराबर एक के लिए सत्य है, ठीक। तो यहाँ पे लिख दो सत्य है ब्रैकेट में n बराबर एक के लिए, यानी कि n बराबर एक के लिए यह मान सत्य है, जो समीकरण है यह सत्य है। अब किस पे चेक करना होता है, अब चेक करना होता है n बराबर k पर, ठीक है। तो समीकरण जो आपको दिख रही है ये वाली, ठीक है, ये समीकरण आपको जो दिख रही है इसमें n बराबर एक, n बराबर k रखिए। तो यहाँ पर हो जाएगा two plus two square plus two cube dot dot, यहाँ से टू एन की जगह पर के रखिए, यहाँ से टू, यहाँ से टू, जहाँ पर एन है वहाँ पर रखिए के और यहाँ पे माइनस वन, ठीक है। एन बराबर के, एन बराबर के पर जांच यहाँ पर लिख दीजिए, ठीक है। अपना कंप्लीट होगा। उसके बाद हमको सवाल हल करना कैसे होता है, इसके बाद अब एक नया समीकरण हम लोग ऐड करेंगे, जहाँ पर ये टू के लिखा हुआ है इसको ब्रैकेट में कर लेंगे। यहाँ पे टू के लिखा हुआ है, इसमें हम के के स्थान पर के प्लस वन रखेंगे। तो क्या हो जाएगा हमारा, ये हमारा हो जाएगा टू के के स्थान पर रखा जैसे के प्लस वन, ये के प्लस वन आ गया, ठीक है। इतना आप इधर साइड में कर लेंगे। तो ये जो जितना आया है ना मान, ये मान इनको इधर भी जोड़ देंगे, इधर भी जोड़ देंगे। तो यहाँ पर लिख लीजिए दोनों ओर जोड़ने पर, दोनों ओर ठीक है, दोनों जोड़ने पर तो ये हो जाएगा two plus two square plus two cube plus dot dot two की पावर के प्लस टू की पावर के और पावर में ही प्लस वन है और बराबर है टू टू की पावर के, यहाँ पे नीचे माइनस वन है और प्लस में टू की पावर के प्लस वन है। ठीक है, ये इतना है। अब हम ये समीकरण को तो हल नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे डॉट है, लेकिन ये जब इसके बराबर है तो इसको हल करेंगे और हल करके हमको क्या प्रूफ करना है, हल करके हमको प्रूफ ये करना है। इधर ब्रैकेट में देख लीजिए, बाकी आप अपने दिमाग में कैलकुलेट कीजिएगा। यहाँ पर देखिए ये जो लिखा हुआ है ना, इसमें एन की जगह पर के प्लस वन रख दीजिए, बस वहीं प्रूफ करना है। तो एन की जगह पर के प्लस वन का मतलब है कि वहाँ पर के प्लस वन और ये माइनस वन, हमको इतना प्रूफ करना है। ठीक है, तो अब इस समीकरण को आगे उठाइए और इसी को हल करके ये दिखा देना है। तो क्या करेंगे, टू की पावर के, ठीक है, नीचे माइनस वन है और बाहर यहाँ पर टू लिखा हुआ है, प्लस टू की पावर के प्लस वन है और हमको हल करके ये दिखाना है। तो कैसे करेंगे, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टू है और इधर इधर देखिए यहाँ पे टू है और यहाँ पे टू की पावर के प्लस वन है। अब इसको छोटा किया जा सकता है, जैसे टू ब्रैकेट में टू, उधर पावर में के है, यहाँ पे माइनस वन प्लस टू की पावर के है और इसको डॉट करके जिससे कोई पावर प्लस में लिखी हुई है टू की पावर के प्लस वन, तो इसको लिखा जाता है टू की पावर के डॉट टू की पावर वन। और जैसे इन दोनों का गुणा करेंगे तो गुणा में घातें जुड़ जाएंगे और के प्लस वन आ जाएगा टू की पावर पर। ठीक है, समझ गए यहाँ तक। उसके बाद अब क्या करें, यहाँ पे टू है और प्लस के बाद यहाँ पे भी टू है तो टू कॉमन ले लीजिए, तो आ जाएगा टू की पावर के, यहाँ पे माइनस वन और यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा प्लस टू की पावर के, और ये वाला टू कहाँ गया, इसको हम लोगों ने बाहर कॉमन कर लिया। ठीक है, अब इसको और आगे हल करिए तो टू, अब ये टू की पावर के और टू की पावर के, इसको लिखा जा सकता है टू इंटू टू की पावर के माइनस वन। ठीक है, अब इसको थोड़ा और आगे सिंप्लीफाई करिए, सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ से टू की पावर, यहाँ पर इसको अगर वन मान लें और ये दोनों गुणा हो रहे हैं तो इसको लिखा जाता है टू की पावर के प्लस वन और नीचे क्या है माइनस वन। तो अब देखिए ये जो हमने यहाँ तक, यहाँ से जो हमने हल करना शुरू किया है, लास्ट में हमने ये प्रूफ कर दिया ना जो हमें प्रूफ करना था। तो यहाँ पर लिखेंगे अतः यह n बराबर के प्लस वन के लिए सत्य है। ठीक है, ऐसे ही सवाल हल करने हैं। यहाँ पर देखिए कुछ छूट गया है, यहाँ पर, हाँ यहाँ पर लिख दीजिए एन बराबर के प्लस वन पर, ये इतना लिख दीजिए, ठीक है। और उसके बाद ये हल करना है यहाँ से, और ऐसे ही आपको सारे सवाल लगाने हैं। ये हम लोगों ने पांचवा सवाल कंप्लीट कर लिया। चलिए देखते हैं छठवां सवाल। देखिए छठवां सवाल क्या है कि one cube plus two cube plus three cube dot dot n cube और उसके ऊपर वन बाई फोर बराबर करके दिया है क्या, one by four n square n plus one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो सवाल में मैंने बता दिया है कि कैसे करना है। कैसे करना है कि सबसे पहले जांच करेंगे एन बराबर एक पर, जांच लिख देंगे यहाँ पर। तो हम इसमें तो एन बराबर एक रख नहीं सकते, यहाँ पर एन बराबर एक रखेंगे तो यहाँ से हो जाएगा वन का cube is equal to one by four, यहाँ से वन का हो गया स्क्वायर, यहाँ पे हो गया वन प्लस वन, ये वन प्लस वन कैसे हो गया, एन की जगह पर एक रखा तो ये एक प्लस एक और ऊपर हो गया स्क्वायर। आगे हल करिए, एक आया यहाँ से, यहाँ से वन बाई फोर आया और यहाँ से टू, टू का हो स्क्वायर करेंगे कितना आएगा फोर, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया फोर, फोर से फोर कट गया और एक बराबर एक आ गया, यानी कि एन बराबर एक के लिए सत्य है, ठीक है। एन बराबर एक के लिए क्या है, सत्य है। अब हमको किस पे जांच करनी होती है, एन बराबर के पर। तो जहाँ जहाँ पर एन लिखा हुआ है वहाँ पर लिखेंगे के प्लस वन, पिछले सवाल में भी देखें हम लोग। तो one cube plus two cube plus three cube dot dot n की जगह पर लिखेंगे k cube is equal to one by four k square bracket में के प्लस वन का होल स्क्वायर, ठीक, यहाँ तक कंप्लीट होगा। और इसके बाद हमने क्या बताया था कि जहाँ पर आपका के रखा हुआ है वहाँ पर के प्लस वन रखना है, ठीक है, और उसको दोनों तरफ जोड़ देना है। तो यहाँ पर लिखेंगे एन बराबर के प्लस वन पर, ये one cube plus two cube plus three cube dot dot k cube और उसके बाद जोड़ना क्या है, यहाँ पर के प्लस वन रखिए तो हो गया के प्लस वन का होल क्यूब, इसको हमने जोड़ दिया, इधर भी जोड़ा तो बराबर करने के लिए इधर भी जोड़ना पड़ेगा। यहाँ पर के प्लस वन का होल स्क्वायर है, जो हमने ये के प्लस वन का होल क्यूब जोड़ा इसको इधर भी जोड़ देंगे, ये हो जाएगा के प्लस वन का होल क्यूब। अब हम इसको तो हल नहीं कर सकते, हल करेंगे इसको और हल करके इतने को हल करने के बाद क्या लाना है, इसमें अगर हम के प्लस वन रख दें यहाँ पर और यहाँ पर तो जितना आएगा वही हमको लाना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। तो यहाँ से वन बाई फोर आ गया ये आपका, और यहाँ से ये k square k plus one का whole square plus k plus one का इसको स्क्वायर लिखा जा सकता है। क्यों लिखा जा सकता है? क्योंकि यहाँ पे क्यूब है, इसको स्क्वायर लिख देंगे और यहाँ पर के प्लस वन हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें एक छोटी सी चीज़ और कर सकते हैं। यहाँ पर के प्लस वन का होल स्क्वायर है और यहाँ पर भी के प्लस वन का होल स्क्वायर है। यहाँ पे यहाँ पे के प्लस वन का होल स्क्वायर कॉमन लिया जा सकता है। तो चलिए कॉमन हो गया। कॉमन होने के बाद कितना बचा? ये बचेगा के स्क्वायर डिवाइड में फोर, यहाँ से के स्क्वायर डिवाइड में फोर प्लस यहाँ से के स्क्वायर के प्लस वन का होल स्क्वायर कॉमन बचा, कॉमन हो गया तो यहाँ से बचा के प्लस वन। इसको ब्रैकेट बंद कर देंगे और हल करके हमको ये दिखाना है। अब चलिए देख लेते हैं हल करने पर क्या लाना है हमको। वन बाई फोर और यहाँ से आ जाएगा के प्लस वन का होल स्क्वायर। के प्लस वन का होल स्क्वायर क्यों है? क्योंकि एन की जगह पर हम लोग लिखेंगे के प्लस वन और ब्रैकेट के अंदर के प्लस टू आएगा। के प्लस टू कैसे आएगा? के प्लस वन और ये प्लस वन लिखा तो के प्लस टू हो जाएगा, बाहर होल स्क्वायर तो होल स्क्वायर। ठीक है, तो अब देखिए कैसे करेंगे आगे, तो इजी है। के प्लस वन का ये होल स्क्वायर है, डिवाइड में इसके नीचे आप कितना मानिए, इसके नीचे मानिए यहाँ पर वन मान लीजिए, तो कैलकुलेट करेंगे तो ये k square plus four k plus four और डिवाइड में कितना आएगा, डिवाइड में आएगा फोर। तो यहाँ से के प्लस वन का होल स्क्वायर आ गया। उसके बाद ये k plus k square four k और फोर, ये बनेगा के प्लस टू का होल स्क्वायर। ठीक है, और डिवाइड में आ गया फोर। और यही हम लोगों को प्रूव करना था। ये देखिए अब इसको फोर, वो ये जो फोर लिखा हुआ है नीचे, इसको बाहर वन बाई करके लिखा जा सकता है। वन बाई के प्लस वन का होल स्क्वायर, दूसरे ब्रैकेट में के प्लस टू का होल स्क्वायर। ठीक, तो यहाँ पर लिख देंगे अतः, अतः क्या, अतः यह एन बराबर के प्लस वन पर सत्य है। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आए तो बिल्कुल ऐसा ही करना है। ठीक है, ये छठवां सवाल हो गया। चलिए देख लेते हैं हम लोग सातवां सवाल। सातवां सवाल है A plus A R plus A R square dot dot A R N minus one. ठीक है, और ए आर की पावर एन यहाँ पर नीचे minus one upon R minus one. ठीक है, तो इस सवाल को करने के लिए वही पुराना step N is equal to एक पर जांच लिख देंगे। तो जहाँ जहाँ पर ए, जहाँ पर जहाँ पर एन लिखा हुआ है वहाँ पर कितना लिखेंगे, एक। तो ए आर और ये एक माइनस एक is equal to A, A R एक, ये माइनस एक और ये आर माइनस वन। यहाँ पर देखिए आर, आर की पावर कितना है, वन माइनस वन, और वन माइनस वन यानी कि आर की पावर ज़ीरो, किसी की भी पावर ज़ीरो क्या होता है, वन होता है। तो वन इंटू ए कितना आ गया, ए।
यहाँ पर आर की पावर वन है, ठीक है, कितने आर की पावर वन मतलब आर, आ तो इसको लिखा जा सकता है ए आर माइनस वन बट्टे में आर माइनस वन। यहाँ से आर माइनस वन से आर माइनस वन कट गया तो क्या आ गया ए बराबर ए। ठीक है, यानी पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया कि एन बराबर एक पर सत्य है। अब हमको क्या जांच करना है, एन बराबर के पर। तो एन बराबर के पर जांच करने के लिए सबसे पहले A plus A R plus A R square dot dot A R K minus one बराबर ए आर के माइनस वन बटे आर माइनस वन। देखिए सवाल कठिन नहीं है, बस केवल प्रोसेस थोड़ा लंबा है इसका, याद करना पड़ता है स्टेप बस। ठीक है, अब यहाँ इतना कंप्लीट हो गया। तो इसके बाद लिखेंगे एन बराबर के प्लस वन पर। के प्लस वन के लिए बताया था कि जहाँ पर के लिखा हुआ है वहाँ पर लिखेंगे के प्लस वन और इसको इधर भी जोड़ देंगे, इधर भी जोड़ देंगे। और उसके बाद ये स्टेप तो हल किया नहीं जा सकता, इसको हल करके क्या प्रूव करना है, इसको हल करके यहाँ पर के प्लस वन रखेंगे और दोनों को बराबर सिद्ध करना है। तो के प्लस वन के लिए A plus A R plus A R square dot dot A R, और यहाँ पर के प्लस वन रखेंगे के की जगह पर, नहीं नहीं रुक जाओ एक सेकेंड, एक के माइनस वन आ गया प्लस में ए आर, और इस के की जगह हम लोग कितना लिखेंगे के प्लस वन, और जैसे ही के प्लस वन लिखेंगे ना तो वो प्लस और ये माइनस कितना हो जाएगा ज़ीरो, और बचेगा क्या, केवल के बचेगा। नहीं समझ में आया? चलिए देखिए इधर ए आर और के की प्लस वन हम लोग लिखेंगे के की जगह पर, इसकी जगह पर के प्लस वन और बाहर कितना है माइनस वन, तो ये ये कट गया, तो ये आ गया ए आर की पावर के, वही लिखा है ए आर की power K minus one divide by R minus one, और इसके बाद जोड़ना क्या है हमको, ये जो इधर जोड़ा है वहीं इधर भी जोड़ेंगे, तो ए आर की पावर के, और इसको अब हल करके लाना है ये चीज़, और इस चीज़ में लाएंगे क्या, यहाँ पर देख लीजिए A R K plus one power minus one divide by R minus one, इतना लाना है। और यहाँ पर देखिए ए आर की पावर के माइनस वन यहाँ से डिवाइड बाई आर माइनस, ये पेज हिल रहा है थोड़ा सा, R minus one plus A R की पावर के। तो अब देखिए क्या किया जा सकता है यहाँ से। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से देखिए थोड़ा सा ये अगर कॉमन ले लें ऊपर से तो क्या बचेगा, ये बचेगा आर की पावर के बचा, और यहाँ पे माइनस वन बचा, इसको छोटे ब्रैकेट में रखिए, और प्लस यहाँ से ए हट गया तो कितना बचा आर की पावर के।
और डिवाइड में कितना आया? आर माइनस वन, और यहाँ पे बट्टे में वन है। इसको थोड़ा और सिंप्लाई सिंप्लीफाई करिए, यहाँ से ए आया, ठीक है। और इसके बाद जब इसका मल्टीप्लाई से करेंगे तो यानी कि अब इसमें एलसीएम लिया जाएगा तो ये हो जाएगा आर की पावर के, यहाँ पे माइनस वन, और इसमें है आर की पावर एक, और यहाँ पे है आर की पावर के। हमने बताया था कि यहाँ पे पावर अगर एक है और गुणा कर रहे हैं तो गुणा में क्या होता है, घातें जुड़ जाएंगे, प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा आर की पावर के, तो ये वाली है और इसकी पावर एक है तो के प्लस वन हो गया। और उसके बाद ये माइनस वन है और ये प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, और कितना हो जाएगा आर की पावर के, और बटे में क्या आएगा, बटे में आएगा आपका यहाँ से आर माइनस वन। अब आप देख रहे होंगे कि ये और ये कट गया, कटने के बाद कितना है, आ ये बाहर आया और उसके बाद आया आर की पावर के प्लस वन, उसके बाद माइनस वन नीचे पूरे में, और इसके बाद बटे में आ गया आर माइनस वन, और ये प्रूव्ड हो गया। वही जो हमको प्रूव करना था तो लिखेंगे अतः यह के बराबर, अतः यह एन बराबर के प्लस वन पर सत्य है। ठीक है, तो इसी तरीके से आपके साथ सवाल कंप्लीट हो गए। चलिए देखते हैं आठवां सवाल। देखिए आठ नंबर प्रश्न में लिखा है ten to the power two n minus one ग्यारह से विभाज्य है, और हमको ये ganiteey aagman के द्वारा, ganiteey aagman siddhant के द्वारा प्रूव करना है। तो वही नियम, सबसे पहले एन बराबर एक के लिए, एन बराबर एक के लिए, एन बराबर एक के लिए कैसे जांच करेंगे, सबसे पहले एन के स्थान पर सब जगह एक लिख देंगे। तो यहाँ से टू एन और ये माइनस, सॉरी ये यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे प्लस वन है और यहाँ पे भी प्लस वन लिखा है। ठीक है, तो इसको हल करेंगे और ग्यारह जो, जो संख्या आएगी उससे ग्यारह, वो ग्यारह से विभाज्य होनी चाहिए। ठीक है, तो देखिए हल करिए इसको, यहाँ से आ गया टेन की पावर वन आ गया, क्योंकि टू आएगा, टू में से एक गया, वो बचेगा वन, ठीक और प्लस वन, ये आ गया ग्यारह, और ग्यारह ग्यारह से विभाज्य है। ठीक है, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद करेंगे एन बराबर माना लिख लेंगे, माना एन बराबर के पर सत्य है। ठीक है, हम लोग मानेंगे कि एन बराबर के पर सत्य है। तो सबसे पहले ये हो जाएगा एन टू के माइनस वन और ये प्लस वन, और इसको डिवाइड अगर करें हम लोग ग्यारह से, ठीक है, तो कोई संख्या इसको ग्यारह से डिवाइड करेंगे तो अगर कट जा रहा है, हम लोग माना है कि कट जाएगा या विभाज्य हो जाएगा, तो विभाज्य होने के बाद कोई संख्या आएगी उसको हम लोग एम मान लेंगे कि हाँ एम आ रहा है। तो यहाँ से एक नया समीकरण बन सकता है टेन की पावर टू के माइनस वन, और इसको इधर करेंगे गुणा तो ये हो जाएगा ग्यारह एम, और ये प्लस वन है, इसको इधर लिख लेंगे तो आएगा माइनस वन, और इसको हम लोग एक समीकरण बना लेंगे, समीकरण एक। तीसरे स्टेप में लिखेंगे एन बराबर के प्लस वन पर, ठीक है। हम लोगों ने दो पर जांच किया है, एन बराबर एक पर और के पर, एन बराबर के प्लस वन पर जांच करेंगे। सबसे पहले ए ये हो जाएगा टेन, टू की पावर हो जाएगा, के की जगह पर लिखेंगे के प्लस वन, ठीक है। यहाँ से ये देखिए, और उसकी जगह पे के प्लस वन लिखा और बाहर माइनस वन है और प्लस वन है, इसी को हल करना है। तो यहाँ से भी आप देख पा रहे होंगे ये हो जाएगा टेन की पावर टू के और प्लस में हो जाएगा टू और माइनस वन और प्लस में वन, ठीक है, ये वन नीचे प्लस में है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम लोग इसको वो समीकरण जो बनाए इसका अगर यूज करना है तो इसको लिखेंगे टेन की पावर टू के और ये माइनस वन को एज it is रहने दिया, इस, इस टेन की पावर जो प्लस में टू है इसको डॉट करके लिखा जा सकता है ये टू, ठीक है। इसको ले जाएंगे तो ये प्लस में पावर यहाँ पे लिख दी जाएगी या फिर इसको अलग ऐसे लिखा जा सकता है और ये प्लस वन आ गया। अब इस चीज़, अब इस चीज़ को आप देखिए रिप्लेस किया जा सकता है इलेवन एम माइनस वन से। यहाँ पे eleven m minus one into ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा सौ और ये हो जाएगा प्लस वन, तो यहाँ पर ये हो जाएगा ग्यारह सौ एम और ये आ जाएगा माइनस सौ प्लस एक। इसको थोड़ा और आगे हल करिए, बस दो सेकंड का सवाल बचा हुआ है। ये ग्यारह सौ एम आ गया और माइनस में कितना आ गया निन्यानवे। अब यहाँ से देखिए ग्यारह कॉमन हो रहा है, अगर ग्यारह कॉमन लेने के बाद यहाँ पे सौ बचेगा और यहाँ पे कितना बचेगा, ग्यारह कॉमन लेने के बाद यहाँ पे बचेगा नौ और ये एम बचेगा, ठीक है। तो यहाँ से आप लिख लेंगे अतः यह ग्यारह से विभाज्य है। अब हमें इस चीज़ का कैसे पता चला कि ग्यारह से विभाज्य है? देखिए अगर कोई भी संख्या है, ठीक है, जैसे मान लिया सत्ताईस है, तो अगर इसमें से तीन कामन आ रहा है तो हम कह देंगे कि हाँ ये संख्या तीन से विभाज्य है और तीन कामन आ जाएगा, आ जाएगा नौ। तो यहाँ से ग्यारह कामन आ रहा है। अगर कोई भी संख्या हो, अगर इसमें से जिस संख्या को आपको ये देखना है कि इस संख्या से विभाज्य है कि नहीं, अगर उस जो संख्या बड़ी सी दी हुई है उसमें से वो संख्या आ रही है, इससे ये चेक करना है कि विभाज्य है या नहीं, और वो कॉमन आ जाती है तो हाँ विभाज्य हो जाएगा। तो हमें ग्यारह से चेक करना था और ग्यारह हमने कॉमन ले लिया तो मतलब ग्यारह से विभाज्य हो जाएगा। ठीक है, ये आठ नंबर तक के सवाल कंप्लीट कर लिए हैं। बाकी अगली वीडियो में हम लोग सवाल नंबर नौ से देखेंगे, ठीक है। और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को।